सुप्रभात। आज हम नए पाठ को आरंभ करते हैं। पाठ का नाम है वाक्य भेद। वाक्य किसे कहते हैं? वाक्य की परिभाषा, सार्थक शब्दों का ऐसा व्यवस्थित समूह जिससे उस समूह का पूरा पूरा अर्थ स्पष्ट हो, वाक्य कहलाता है। देखिए, शब्दों का सार्थक समूह, नीचे शब्द देखिए, सुरेश खाता है। जब हम इनको व्यवस्थित क्रम में रखते हैं तो यह वाक्य कहलाता है। वाक्य के अंग, जिन अवयवों को मिलाकर वाक्य की रचना होती है उन्हें वाक्य के अंग कहते हैं। देखिए, कर्ता और क्रिया इसमें मुख्य होता है। मी, मीरा नाचेगी, मीरा कर्ता, नाचेगी क्रिया। मोहन गाएगा, मोहन कर्ता, गाएगा क्रिया। वाक्य के दो घटक होते हैं। कोई भी वाक्य होता है उसके दो घटक होते हैं, उद्देश्य, विधेय। जिसके बारे में कुछ कहा जाता है वह उद्देश्य होता है, जो कुछ कहा जाता है वह विधेय होता है। वाक्य भेद, वाक्यों का वर्गीकरण दो दृष्टियों से किया जाता है। किसी भी वाक्य को हम दो प्रकार से विभाजित करते हैं, अर्थ की दृष्टि से, रचना की दृष्टि से। अर्थ की दृष्टि से आठ, रचना की दृष्टि से तीन भेद होते हैं। अर्थ और रचना की दृष्टि से यह भेद आप देखिए। इसके लिए हम याद करने की जो है मेथड वह आप शॉर्ट में लिखेंगे। अर्थ की दृष्टि से, अर्थ की दृष्टि से विधानवाचक, निषेधवाचक, आज्ञावाचक, प्रश्नवाचक, विस्मयवाचक, संदेहवाचक, इच्छावाचक, संकेतवाचक, ये अर्थ की दृष्टि से। और रचना की दृष्टि से मुख्य देखिए सरल, संयुक्त और मिश्र। यहाँ पर आपको अर्थ की दृष्टि से वाक्य भेद विस्तार से समझाएंगे। पहला है विधानवाचक वाक्य। जिस वाक्य से किसी क्रिया या किसी भी बात के होने का बोध होता है वहाँ पर विधानवाचक सरल वाक्य। कुत्ता भी बहुत गरीब जानवर है, वह खा चुका है, यह क्या है? विधानवाचक वाक्य। दूसरा है निषेधवाचक। निषेधवाचक नौ के प्रयोग से जिस वाक्य से किसी कार्य के न होने का बोध होता है, न, नहीं, उसे निषेधवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे उदाहरण देखिए, तुमने गाना नहीं गाया, तो यहाँ पर नहीं आ, लग गया है तो निषेधवाचक हो गया।
आज्ञावाचक, जिस वाक्य में किसी प्रकार की आज्ञा अथवा अनुरोध का बोध हो उसे आज्ञावाचक वाक्य कहते हैं। तुम जाओ, देखो यहाँ पर आज्ञा दे रहे हैं, तुम जाओ, तो यह आज्ञावाचक वाक्य। प्रश्नवाचक वाक्य, जिस वाक्य से किसी प्रकार का प्रश्न करने का बोध होता है, जिससे प्रश्न करने का बोध होता है, वह क्या होता है? प्रश्नवाचक वाक्य होता है, उसे हम प्रश्नवाचक वाक्य कहते हैं। उदाहरण देखिए, तुम कहाँ जा रहे थे? कहाँ जा रहे थे प्रश्नवाचक चा, आ, कोई भी वाक्य उसके लास्ट में प्रश्नवाचक चिन्ह लगाया जाता है। पीठ पर सामान लाद कर कैसे चलते, यहाँ पर कैसे चलते प्रश्न बन रहा है और लास्ट में प्रश्नवाचक चिन्ह है। विस्मयवाचक वाक्य, जिस वाक्य से आश्चर्य, शोक, हर्ष, विस्मय इत्यादि भावों का बोध हो उसे विस्मयवाचक वाक्य कहते हैं। यहाँ पर हमें क्या होता है? आश्चर्य, अरे वह गिर पड़ा, आह यह लो अपना ही घर आ गया। तो यहाँ पर विस्मय के लिए विस्मयादि बोधक चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। अरे के बाद आपका क्या लगा है? विस्मयादि बोधक चिन्ह। संदेहवाचक, जिस वाक्य द्वारा किसी प्रकार का संदेह प्रकट हो उसे संदेहवाचक वाक्य कहते हैं। उदाहरण देखिए, उसने पढ़ लिया होगा। देखो संदेह है, पढ़ा या नहीं पढ़ा, तो पढ़ लिया होगा। मुझे मारेगा तो मैं भी मारूं, मैं भी एक दो को गिरा दूंगा। कहने का अर्थ अगर मारेगा तो मारूंगा, नहीं मारेगा तो नहीं मारूंगा। इच्छावाचक, इच्छावाचक वाक्य जिस वाक्य से किसी इच्छा, आशा या शुभकामना का बोध होता है उसे हम इच्छावाचक वाक्य कहते हैं। जैसे देखिए उदाहरण है, तुम सफलता प्राप्त करो। वह इच्छा है कि आप लोग सभी लोग सफलता प्राप्त, तुम सफलता प्राप्त करो, आशा करता हूँ कि तुम सफल रहो। ये क्या है? इच्छावाचक वाक्य है। लास्ट है संकेतवाचक वाक्य। जिस वाक्य का एक हिस्सा दूसरे हिस्से की संभावना पर निर्भर करता है, एक वा, जो वाक्य का एक हिस्सा है वह दूसरे पर निर्भर करता है, तो उसे हम संकेतवाचक वाक्य के रूप में पहचानते हैं। यदि तुम पढ़ो, यदि तुम पढ़ो तो सफल रहोगे, तो एक दूसरे पर आधारित है। देखो यदि तुम पढ़ोगे, पढ़ोगे नहीं तो फेल होगे, पढ़ोगे तो सफल होगे। दोहरी मार पड़ेगी तो भाग खड़ा होगा।
दोहरी मार पड़ेगी। अगर दोनों साइड से उसे मार पड़ेगी तो वह भागकर खड़ा हो जाएगा। आज हम वाक्यों को यहीं पर समाप्त करते हैं। कल फिर हम इसमें अभ्यास कार्य को करेंगे। धन्यवाद।